हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आज मैं ऐसी ज़बरदस्त रेसिपी शेयर करूंगी जिसे आप जब चाहें तब बना के तैयार कर सकते हैं। खाने में बहुत ही tasty लगता है, घर के सामान से ये बन के तैयार हो जाता है। इसे छठ पर्व में भी लोग बनाते हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होता है। तो मैंने इसे बिना ईनो बिना सोडा के बहुत ही हेल्दी तरीके से बना के तैयार किया है। तो चलिए इस रेसिपी को बिना टाइम वेस्ट किए बनाना देख लेते हैं।
इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ एक कप गेहूं का आटा ले लिया है। गेहूं के आटे से बहुत ही बढ़िया ये बनता है। आप चाहें तो यहाँ आधा मैदा आधा गेहूं का आटा ले सकते हैं, लेकिन गेहूं का आटा ज़्यादा हेल्दी होता है। और मोस्टली बचपन से हम लोग इसी गेहूं के आटे से ये रेसिपी खाते आए हैं, तो बहुत ही tasty और यूनिक बनता है। तो यहाँ हमने खड़ी चीनी ले लिया है। तो एक कप गेहूं के आटा के साथ आधा कप से कम चीनी हमने लिया है। फ्रेंड्स, आप थोड़ा सा मीठा अगर जो परफेक्ट मतलब मीठा खाते हैं, अच्छा मीठा, तो आधा कप इसमें चीनी ऐड कर दीजिएगा। और ये जो चीनी है बिल्कुल खड़ी हमने लिया है, आप चाहें तो पीस के इसका पाउडर बना के भी यूज कर सकते हैं। हमने यहाँ पौना कप पानी ले लिया है। एक कप गेहूं के आटे के साथ पौना कप पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालते जाएंगे और इसका घोल बनाते जाएंगे। एक ही बार अगर जो आप पूरा पानी डाल देंगे तो जब गुठली बन जाएगी तो तोड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा, इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमने पौना कप पानी इसमें पूरा ऐड कर दिया है। और इसको अच्छे से फेंटते हुए एक थिक कंसिस्टेंसी का हमने घोल बना के तैयार किया है। आप देख सकते हैं कि ये जब मैं इसको फेंट रही हूँ तो इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बिल्कुल इसमें रेशे नहीं है, बिल्कुल ये जालीदार नहीं है, बिल्कुल ऐसे ही फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में स्टर हो रहा है। तो अब हम इसे रेस्ट पर रख देंगे और आधे घंटे के लिए हम रेस्ट पर रखेंगे फ्रेंड्स। उसके बाद आप देखिएगा ये कितना अच्छे से सेट हो जाएगा। ये जो हमने, अ, बैटर बना के रखा है, तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा ये फूल जाता है और सेट हो जाता है। अब देखिए जब हम इसमें ऐसे घुमा रहे हैं तो इसमें जाली एकदम बहुत अच्छी बन रही है। तो यहाँ बिना ईनो बिना सोडा का ये रेसिपी बनाएंगे, क्योंकि हम जब इसे व्रत में यूज करना है तो बिल्कुल शुद्ध तरीके से इसे बना के यूज करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस तरीके से आप बनाएंगे तो कहते हैं इस रेसिपी को दो तीन दिन तक फ्रिज में आप स्टोर करके खा सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। तो बिना ईनो और सोडा का जो ये बन के तैयार होगा, दो तीन दिन तक आप इसको खा के देखिएगा, जो इसमें टेस्ट आएगा वो बहुत ही परफेक्ट आएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। और जो सोडा वाला आप बनाएंगे इसको वो जो है खाने में उतना tasty नहीं लगेगा। इसे गरम-गरम या ठंडा खाएं, दोनों में बिल्कुल परफेक्ट जाता है ये। यहाँ फ्लेवर के लिए आप चाहें तो इलायची पाउडर ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ रोज़ एसेंस ऐड कर दिया है, मेरे पास इलायची पाउडर नहीं था। आप कोशिश करें कि इलायची पाउडर में ही मोस्टली इसको बनाया जाता है। कुछ लोग इसमें सौंफ भी ऐड कर देते हैं, लेकिन मैं यहाँ सौंफ नहीं ऐड करूँगी। और ड्राई फ्रूट में जो ये सूखा नारियल होता है, बहुत ही tasty लगता है इस रेसिपी में। तो फ्रेंड्स मैंने वो भी इसमें यूज नहीं किया है। सिंपल चीनी और आटे से इस रेसिपी को बनाऊंगी और आप देखिएगा कितना ये परफेक्ट बन के तैयार होगा। तो जो हमें इसको फ्राई करने के लिए तेल लेना है, बिल्कुल हॉट होना चाहिए, एकदम अच्छे से गर्म होना चाहिए तेल। ये डालते ही बहुत अच्छे से फूलेगा और डालने के तुरंत बाद हमें ये छूना नहीं है, क्योंकि जब हम डालते हैं तो ये एक पास चिपकते जाता है। जो कढ़ाई है वो गहरी है, फ्लैट में आप इसको फ्राई करेंगे तो वो मेरे ख्याल से थोड़ा दूर दूर रहेगा। लेकिन आप देख सकते हैं कि जैसे मैं डाल रही हूँ ये सारा सिमट के एक पास आ रहा है। लेकिन अगर जो आप इसे तुरंत स्टर करेंगे तो ये अच्छे से फूलेगा नहीं, चिपक जाएगा। तो जब आपको लगे कि इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है तो हल्का सा आप देख सकते हैं जो कलर चेंज हुआ है मैं उसे ही छुई हूँ और ये बहुत अच्छे से अब एक साइड से सीख चुका है, अपने आप ये साइडों को छोड़ दिया है। और आप देख सकते हैं कितना ये फूला फूला बहुत ही tasty बन के तैयार होता है। मैं लास्ट में इसको तोड़ के भी दिखाऊंगी कि अंदर से बिल्कुल ये जालीदार बनता है, बिना ईनो बिना सोडा के। तो फ्रेंड्स आप इस तरीके से बनाएंगे तो ये खाने में tasty के साथ साथ हेल्दी भी बनेगा, क्योंकि ईनो सोडा कुछ भी हमने इसमें यूज नहीं किया है। तो सबसे पहले जब हम इसे डालेंगे तो फ्लेम को पूरा हाई रखेंगे, लेकिन जैसे ही हम डाल देंगे जितना हमें डालना है एक बार, उसके बाद हम फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे ताकि ये धीमे आंच पर अच्छे से फ्राई अंदर तक हो सके। इसको अच्छा फुलाने के लिए हमें हाई फ्लेम पर डालना है ताकि ये तुरंत गरम तेल में जाके अच्छे से ये फूल जाए। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। तो अब हम इसे सर्व करते हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल एकदम फूला फूला कलर भी आप देख सकते हैं कितना प्यारा आया है, कहीं से जला नहीं है, अंदर से बहुत अच्छे से कुक है, बहुत ही tasty लगता है। पहले के लोग मीठा में यही सब खाते थे, गुड़ से बनाते थे, हमने यहाँ चीनी से बनाया है। इसका सॉफ्टनेस देख सकते हैं फ्रेंड्स कि अंदर तक ये बहुत ही अच्छे से फूला है, बहुत अच्छे से ये सॉफ्ट भी बना है। ये देखिए, आप इसे चाहें तो ऐसे भी बना के खा सकते हैं और इसे दो तीन दिन तक आराम से स्टोर करके खा सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होता है।
मैं यहाँ तोड़ के भी आपको दिखाऊँगी और आपको जो ड्राई फ्रूट पसंद है वो ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर सकते हैं।
मैंने कोई ड्राई फ्रूट ऐड नहीं किया है। ड्राई फ्रूट ऐड करने से इसका टेस्ट दोगुना हो जाएगा। लेकिन कोशिश करें इसमें नारियल को काट के, जो सूखा नारियल होता है, डालें बारीक बारीक काट के तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। मैं तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, अंदर से बिल्कुल बहुत अच्छी जाली बनती है। जब ये फूलता है तो बहुत अच्छे से जाली बनती है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन।
कर लीजिएगा जिससे ऐसे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। जय श्री हरि, बाय बाय।